प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जी को ज kab padhte hai, g को ज kab padhte hai। देखिए और समझते हैं। यदि किसी शब्द में जी के बाद, यदि किसी शब्द में जी के बाद ई आई वाई इन तीनों में से कोई भी हो तो वहाँ पर जी को जो पढ़ा जाता है। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में जी के बाद ई आई वाई इनमें से कोई भी हो वहाँ पर जी को ज पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है, आपके सामने शब्द है, यहाँ पर देखिए जी के बाद आई है तो यहाँ पर जी का उच्चारण ज होगा और इसे पढ़ते हैं हम जिंजर, जिन जर। दूसरा शब्द है, यहाँ पर देखिए जी के बाद वाई है, जी के बाद वाई है तो हम जी को जो पढ़ेंगे तब इसे पढ़ते हैं ए नर जी, एनर्जी। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में जी के बाद ई आई वाई हो तो जी को ज पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है, जी के बाद आई है तो यहाँ पर जी को ज पढ़ा जाता है और इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण जिंजर होता है। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी जी के बाद वाई है तो यहाँ पर जी को ज पढ़ा जाएगा तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण एनर्जी होता है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.